Hello everyone, welcome to examdost my dear friends. और एक बहुत ही ताजा खबर आ चुकी है आप सभी लोगों के लिए, जो भी बच्चे इंजीनियरिंग सर्विसेज का बेसब्री से इंतजार करते हैं कि यार इस बार इंजीनियरिंग सर्विसेज में Railways की वैकेंसी वापस आ रही है। जी हां, आप सही सुन रहे हैं, Railways की वैकेंसी वापस आ रही है। मेरे साथ है ऑफिशियल नोटिस जो मिनिस्ट्री ऑफ Railways को भेजा गया है। तो recruitment to Indian Railway Management Service as decided by Union Cabinet 24 दिसंबर 2019। 2019 से पांच साल से यूनियन कैबिनेट ने IRMS के बारे में चर्चा की है। अब उस पे एक नया फैसला सामने आया है। तो ये बोला है भाई कि undersigned it directed refer to Ministry of Railway proposal on the above mentioned subject dated 3 October 2024। तो प्रपोजल एग्जामिन कर लिया गया, मिनिस्ट्री ऑफ Railways ने जो प्रपोजल दिया था यूनियन कैबिनेट को वो एग्जामिन कर लिया गया है। अब मिनिस्ट्री ऑफ Railways का यह कहना था कि रेलवे की जो वैकेंसी है या रेलवे की जो जॉब्स हैं उसमें technical as well as non technical requirements होती हैं। अब पहले क्या किया गया बेटा कि यूपीएससी सिविल सर्विसेज को सारा का सारा रिक्रूटमेंट सौंप दिया गया, यानी कि कहीं ना कहीं इंजीनियर्स के लिए जो भी चीजें थी उनको किल कर दिया गया। उससे पहले बोला था टेक्निकल लेंगे, ये होगा वो होगा, बट लेटेस्ट जो बात हुई थी that was कि पूरा का पूरा रिक्रूटमेंट सिविल सर्विसेज से किया जाएगा, जिससे सिविल सर्विस एस्पिरेंट्स में तो खुशी की लहर दौड़ गई, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे इंजीनियर भाई बहुत ज्यादा डिप्रेस्ड हो गए कि यार ऐसी इंजीनियरिंग का क्या फायदा जहां पे हम डिजर्विंग कैंडिडेट होते हुए भी जॉब नहीं पा सकते हैं Railways के अंदर। बट Railways ने एक चीज रिकॉग्नाइज की कि यार उनकी जो जॉब्स है ना वो प्योरली नॉन टेक्निकल तो नहीं है, यानी एक सिविल सर्विसेज का कैंडिडेट जो भी मे बी आर्ट्स बैकग्राउंड से होगा, कॉमर्स बैकग्राउंड से होगा, मे बी हिस्ट्री में उसने अपना स्पेशलाइजेशन किया होगा या ऑप्शनल पेपर दिया होगा, क्या वो टेक्निकल जॉब हैंडल कर पाएगा? The answer is no. तो आप देखिए एक हाइब्रिड प्रपोजल आया, ये क्या कह रहे हैं कि टेक्निकल नॉन टेक्निकल दोनों तरह की मैन पावर होती है, इसलिए रेलवे की रिक्रूटमेंट ESE और सिविल सर्विस दोनों से होगी। पहले भी ऐसा ही होता था, कुछ वैकेंसी सिविल सर्विस में जाती थी, कुछ इंजीनियरिंग सर्विसेज में। फिर बीच में कहीं ना कहीं भाई चुल हो गई लोगों को कि इसको तो मर्ज कर देना चाहिए, एक नया रिक्रूटमेंट बना देना चाहिए। अब इतने सालों में ये लोग यही नहीं डिसाइड कर पा रहे थे कि रिक्रूटमेंट करना कैसे है, और घूम फिर के वही वाली बात होती है ना, लौट के बुद्धू घर को आए। तो अब फिर वही बात कर रहे हैं कि भैया दोनों से ले लेते हैं। अरे भैया पहले भी तो जिंदगी आसान चल ही रही थी, लोग भी खुश थे, रिक्रूटमेंट भी हो रहा था, आपको मैन पावर भी मिल रहा था, लेकिन नहीं, खलबली मचानी थी। तो ESE के जो अब स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा डीमोटिवेट हो गए थे, I think now is the time to come back on track. तो अगर आप ESE का सपना देखते थे तो आपके लिए बहुत ही खुशी की लहर वाली बात है ये।
अब आप कहोगे सर अब आप क्या करेंगे इस रिगार्ड में? यार देखो भाई ESE का एग्जाम अब बहुत करीब है जो इस साल होने वाला है, तो इस साल के तो ऑब्वियसली बहुत ज्यादा कुछ मैं नहीं कर पाऊंगा, लेकिन डेफिनेटली अगर ये चीज आपकी एक्सेप्ट हो जाती है और हम इस साल के नोटिफिकेशन में देखते हैं कि रेलवे की वैकेंसीज ऐड की जाती हैं, तो ESE 2026 के लिए आप डेफिनेटली एक्सपेक्ट कर सकते हो। एटलीस्ट इलेक्ट्रिकल में examdost के कोर्सेज आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। मैंने आपको पहले भी प्रॉमिस किया था, अगर Railways इंजीनियरिंग सर्विसेज में वापस आता है then I will definitely plan about engineering services, till then I won't plan about engineering services, ठीक है। बाकी तो देखो यार, अगर आप हमारे साथ GATE की तैयारी करते हो तो टेक्निकल पोर्शन आपका ESE लेवल तक का तैयार हो जाता है, क्योंकि मैं पर्सनली ये मेक श्योर करता हूं ना every nook and corner of syllabus को कवर करें, चाहे वो GATE में आता है या नहीं। अगर वो किसी भी एग्जाम में आता है तो टेक्निकली हम उन चीजों को कवर करते हैं। और इलेक्ट्रिकल में ESE का सिलेबस बहुत ज्यादा GATE से डिफरेंट नहीं है, छोटे मोटे डिफरेंसेस हैं, जैसे थोड़ा सा कम्युनिकेशन आ जाता है, थोड़ा सा मटेरियल आ जाता है, ठीक है, या फिर इसके अलावा हल्का बहुत डिवाइसेस के बारे में आ जाता है, वो तो बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स है, कोई बहुत बड़ी चीज है नहीं। तो माने everything is doable, nothing big deal about it. तो डेफिनेटली अगर ये चीज आपको इस साल के नोटिफिकेशन में रिफ्लेक्ट होती है तो मैं आप लोगों की पूरी मदद करने वाला हूं नेक्स्ट ईयर के लिए। इस ईयर अगर मैं कुछ करूंगा भी it won't be sufficient for all of you, तो इस ईयर मेरा फोकस GATE 25 पे ही रहने वाला है। बट I hope कि आप लोग इस नोटिफिकेशन को सुन के बहुत ज्यादा खुश हैं, बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं। अपना ओपिनियन मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर, डेफिनेटली मैं आप लोगों की राय जानना चाहूंगा, ठीक है। चलिए, thank you and all the best to all of you.